Hello everyone, my name is SRpay and welcome back to another case study with me. I hope you guys had a safe Holi and तुम लोगों ने बहुत सारा मजा करा होगा। लेकिन I just want to remind you guys again कि इस साल का तीसरा महीना खत्म हो गया, बारह में से तीन गए। वेल, आज का जो केस है उसने ना सिर्फ एक एरिया को बल्कि एक पूरी कंट्री को हिला के रख दिया था। It was such a gruesome crime कि उस टाइम पे इस केस के बारे में सर्च करने के लिए भी मना कर दिया गया था। और ये एक ऐसा केस है जिसने उस समय पे एक कंट्री के लॉ को ही ऑलमोस्ट चेंज कर दिया था। और ये केस है Philippines के सीबू से। So let's learn a little more about today's case revolving around Christine Lee Silawan. Lourdes Silawan एक 47 साल की सिंगल मदर थी जो कि अपने चार बच्चों के साथ Philippines के लापू लापू सिटी में रहती थी। लॉर्डेस के हस्बैंड मारियो पार्डेलो और लॉर्डेस का तेरह साल पहले ही डिवोर्स हो चुका था। उनकी बड़ी बेटी लौसेलिन सिलवान 21 साल की थी एंड वहीं पास में ही एक प्राइवेट स्कूल में टीचर की जॉब करती थी। उनकी दूसरी बेटी क्रिस्टीन सिलवान जो कि 16 साल की थी और उनके दो और बच्चे थे जो कि चौदह और पंद्रह साल के थे। वो लोग फाइनेंशियली थोड़े से वीक थे, लेकिन लॉर्डेस कभी भी अपने बच्चों को किसी भी चीज़ की कमी महसूस नहीं होने देती थी। लॉर्डेस और उनकी बड़ी बेटी ही फाइनेंशियली अपने घर को संभाल रहे थे and even though they were not very rich, they were a very happy family. Lourdes अपने सारे बच्चों को इक्वली प्यार करती थी, लेकिन उनकी जो दूसरी बेटी थी क्रिस्टीन, उनसे उनका लगाव कुछ और ही था। According to her, Christine Lourdes के लिए उनकी एक फ्रेंड की तरह थी। She was a teenager and usually teenagers rebellious होते हैं, उन्हें हर काम अपनी तरह से करना ज़्यादा पसंद होता है। एंड I am pretty sure तुम लोगों में से भी ऐसे काफ़ी लोग होंगे जिनका ये रेबेलियस फेस चल रहा होगा, you know being in your teenage years. पर क्रिस्टीन बाकी सभी बच्चों से बहुत अलग थी। वो अपनी मदर की सारी की सारी बातें मानती थी और उसे जो भी उसकी माँ काम करने के लिए देती थी वो बिना किसी कंप्लेंट के उसे पूरा करती थी, क्योंकि क्रिस्टीन अपनी घर के हालातों को, अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को, उनके एरिया को पूरा ढंग से समझती थी। एंड she knew कि उसकी फैमिली किस कंडीशन में है, इसलिए वो कभी भी किसी चीज़ के लिए ज़्यादा जिद नहीं करती थी। क्रिस्टीन थोड़ी सी शाय थी, थोड़ी बहुत इंट्रोवर्टेड थी वो, इसीलिए उसके बहुत सारे फ्रेंड्स नहीं थे, लेकिन जितने भी उसके फ्रेंड्स उसके सर्कल में थे उनके साथ वो बहुत ज़्यादा मस्ती मारती थी। उसे के पॉप और एनिमे भी बहुत ज़्यादा पसंद था। According to her friends, Christine बहुत ही जॉयफुल नेचर की थी और हमेशा खुश रहती थी।
उसका एक बॉयफ्रेंड भी था and his name was John और वो दोनों ऑलमोस्ट एक साल से रिलेशनशिप में थे। Christine had her family, her friends, her boyfriend और वो अपनी इस लाइफ से बहुत खुश थी। Christine was just sixteen and she was in ninth standard पर जब उसकी मम्मी घर में नहीं होती थी, जब उसकी बड़ी बहन घर में नहीं होती थी, तो तब वो खुद अपने छोटे सिबलिंग्स का ध्यान रखती थी। एंड एज I said कि क्रिस्टीन को अपनी फैमिली की हालत के बारे में पता था, तो इसीलिए वो अपनी बड़ी बहन जैसे अपनी फैमिली की फाइनेंशियली हेल्प करना चाहती थी, जिसके लिए उसे एक फ़्लाइट अटेंडेंट बनना था। वो अक्सर अपना ये ड्रीम अपने भाई बहनों के साथ शेयर करती थी that how she wants to travel all around the world. इतनी काइंड, केयरिंग और एम्बिशियस होने के साथ साथ क्रिस्टीन काफ़ी रिलीजियस भी थी। She was a Catholic और वो अपने घर के पास के सेक्रेड हार्ट पैरिश चर्च की एक्टिव मेंबर थी। वो चर्च में कलेक्टर का काम करती थी और वहाँ चर्च में जो भी एल्डर्स आते थे क्रिस्टीन उनकी भी हेल्प करती थी, जिससे उन्हें कोई भी परेशानी ना हो। क्रिस्टीन एक भी दिन चर्च जाना मिस नहीं करती थी, इवन ऑन वीक डेज। तो जब भी वो वीक डेज में स्कूल जाती थी, उसके बाद वो घर आके थोड़ा रेस्ट करती और फिर चार बजे चर्च चले जाती थी और शाम को करीब सात बजे के आसपास वो चर्च से वापस आ जाती थी। और संडेज को भी उसका चर्च जाने का यही टाइम होता था और करीब सात बजे अपनी सारी ड्यूटीज़ फुलफिल करके सारे वहाँ के काम निपटा के वो घर वापस आ जाती थी। She was a very kind hearted kid, but she was very punctual also. Christine was like a dream child for any parent, specially Asian parents के लिए वो एक परफेक्ट बच्ची थी। आज के टाइम में उसकी एज के ऑलमोस्ट हर बच्चे के पास अपना खुद का पर्सनल फ़ोन होता है, लेकिन क्रिस्टीन अपने छोटे सिबलिंग्स के साथ एक फ़ोन शेयर कर रही थी and she was okay with it. उसकी मदर को ये पता था कि उनकी बेटी कभी भी उनसे किसी चीज़ की कोई अननेसेसरी डिमांड नहीं करेंगी, इसीलिए क्रिस्टीन के सेवनटीन्थ बर्थडे पर, जो कि मार्च 26 को था, लॉर्डेस उसकी मॉम ने उसे एक smartphone as a surprise gift देने का डिसाइड करा। क्रिस्टीन की मॉम उसे काफ़ी टाइम से गिफ्ट देना चाहती थी, so she settled on this phone और इस चीज़ के लिए उन्होंने काफ़ी महीनों तक पैसे जमा करे थे। पर क्रिस्टीन की मॉम को ये चीज़ नहीं पता थी कि उनकी ये विश, उन्होंने जो ये फ़ोन खरीदा था अपनी बेटी के लिए, वो वो उसे नहीं दे पाएंगी, क्योंकि क्रिस्टीन के बर्थडे के सिर्फ दो दिन पहले ही क्रिस्टीन गायब हो गई। और सिलावान फैमिली के साथ कुछ ऐसा हुआ जो कि वो कभी भी नहीं भूल पाएंगे। मार्च टेंथ ट्वेंटी नाइनटीन, उस दिन संडे था और हर संडे की तरह क्रिस्टीन दिन में अपनी माँ के घर के कामों में हेल्प करवाने के बाद चर्च जाने के लिए रेडी हो रही थी। वो कभी भी अपनी मम्मी को बिना बताए चर्च के लिए नहीं निकलती थी और उस दिन भी चार बजे के आसपास उसने अपनी माँ को इन्फॉर्म करा कि वो चर्च जा रही है। क्रिस्टीन की मॉम ने उससे बस इतना कहा कि तुम घर टाइम पे आ जाना, और यूजुअली क्रिस्टीन ने अपनी मॉम को ये रिप्लाई करते हुए कहा कि हाँ मैं टाइम पे घर आ जाऊंगी, and after that she left for church. पर एक बात जो कि क्रिस्टीन को और उसकी मॉम को भी नहीं पता थी, That was कि this was the last time they were gonna see each other. Christine के जाने के बाद क्रिस्टीन की मॉम अपने काम में बिजी हो गई और जब तक उनका काम खत्म हुआ तब उन्होंने ये चीज़ नोटिस करी कि अब ऑलमोस्ट सात बजने वाले थे। कुछ टाइम बाद सात बजे, फिर सात से साढ़े सात, साढ़े सात से आठ, लेकिन फिर भी अभी तक क्रिस्टीन घर वापस नहीं आई थी, विच वॉज वेरी अनयूजुअल। जैसे कि मैंने कहा कि क्रिस्टीन अपनी टाइमिंग को लेके बहुत ही ज़्यादा पंक्चुअल थी, so this was weird to her mom, क्योंकि क्रिस्टीन पहले कभी भी अपनी मॉम को बिना बताए इतना लेट बाहर नहीं रहती थी और वो हमेशा टाइम पे घर वापस आ जाती थी। इसीलिए क्रिस्टीन की मॉम को पता था कि कुछ ना कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ है। तो जैसे ही आठ बजे क्रिस्टीन की मॉम सीधा उस चर्च में गई जहाँ हमेशा क्रिस्टीन जाया करती थी टू सी कि क्या मेरी बेटी वहाँ है या नहीं। चर्च पहुंचने के बाद क्रिस्टीन की मॉम ने वहाँ के रिकॉर्ड चेक करे तो तब उन्हें ये पता चला और लोगों से भी ये चीज़ पता चली कि क्रिस्टीन तो वहाँ से छः बजे निकल गई थी उस दिन। नाउ द क्वेश्चन वाज कि अगर वो छः बजे चर्च से निकल गई थी, चर्च उनके घर से इतना ज़्यादा दूर भी नहीं था, तो अभी तक वो घर क्यों नहीं पहुँची और वो अब कहाँ है? लॉर्डेस की घबराहट अब और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही थी क्योंकि उनकी बेटी कभी भी ऐसा नहीं करती थी। अगर क्रिस्टीन के घर की और उसके नेबरहुड की बात करी जाए तो वो एक विलेज से बिलोंग करते थे और वहाँ अक्सर किडनैपिंग, चोरी और ड्रग डीलिंग जैसे क्राइम होते ही रहते थे। और क्योंकि क्रिस्टीन की मदर ने कुछ टाइम पहले ही न्यूज़ में ये सुना था कि उनके घर से कुछ ही दूरी पर पुलिस को एक ऐसा इंसान के होने का शक है जो ड्रग डीलिंग एंड किडनैपिंग करता है, and he even had guns and weapons with himself, इसीलिए उनका डर और भी ज़्यादा बढ़ रहा था क्रिस्टीन के गायब होने पर। और ऐसे सिचुएशंस में क्या होता है कि हमारा दिमाग जो है ना वो हमेशा वर्स्ट केस सिनेरियो ही इमेजिन करता है और वही चीज़ क्रिस्टीन की मॉम के साथ भी हो रही थी अभी। But still she calmed herself down और वो वापस रास्ता ट्रेस करने लगी कि कहीं बीच में मुझे क्रिस्टीन मिल ना जाए। चर्च से घर वापस आते टाइम लॉर्डेस को क्रिस्टीन का एक फ्रेंड रायन मिला जो क्रिस्टीन के साथ चर्च में ड्यूटीज़ करता था। उन्होंने रायन से क्रिस्टीन के बारे में पूछा, टू विच ही रिप्लाइड कि वो दोनों ही छः बजे चर्च से निकल गए थे क्योंकि उस दिन चर्च में कुछ ज़्यादा काम नहीं था, इसीलिए वो अपने यूजुअल टाइम से घर थोड़ा जल्दी निकल गए थे। चर्च से बाहर आकर उन दोनों ने वहीं खड़े वेंडर से बालूत खाया, which basically is fertilized duck egg, जो Philippines का फेमस स्ट्रीट फूड है। उसके बाद रायन ने बताया कि वो दोबारा चर्च में चला गया था टू यूज़ द रेस्ट रूम और जब तक वो वापस आया तब तक क्रिस्टीन वहां से जा चुकी थी। ये पता लगने के बाद क्रिस्टीन की मॉम उस बालूत वेंडर के पास गई और उसने कहा कि हाँ मुझे पता है क्रिस्टीन कौन है क्योंकि वो बार बार यहाँ पे आती रहती है, पर मुझे आज भी उसका बिहेवियर कुछ अनयूजुअल नहीं लगा। और रायन के चर्च के अंदर जाने के बाद क्रिस्टीन वहां से खुद ही चले गई थी, इसीलिए उस वेंडर वाले को भी नहीं पता था कि वेयर she left. ये इन्फो मिलने के बाद लॉर्डेस को ये समझ आ चुका था कि उनकी बेटी किसी बहुत बड़ी मुसीबत में है, तो वो जल्दी से अपने घर गई। उन्होंने अपने सारे नेबर्स को बताया कि क्या क्या हो रहा है मेरी बेटे के साथ, और वो सब अब मिलके उनकी बेटी को ढूंढने में लगे थे, क्रिस्टीन को ढूंढने में लग गए थे। वो लोग काफ़ी देर तक क्रिस्टीन को ढूंढते रहे, लेकिन जब उसके बारे में उन्हें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिली, कोई भी क्लू नहीं मिला, तब क्रिस्टीन की मॉम ने Philippines पुलिस को ये चीज़ बताई कि मेरी बहुत ही ज़्यादा ओबीडियंट डॉटर अब गायब हो चुकी है। उन्होंने एग्जैक्टली ये कहा, my very obedient daughter is missing. And the reason कि क्रिस्टीन की मॉम को ये क्लियर करना ज़रूरी पड़ा that her daughter is very obedient is because काफ़ी कंट्रीज़ में पुलिस टीनेजर्स या एडल्ट्स की मिसिंग रिपोर्ट इतना सीरियसली नहीं लेते, क्योंकि most of the times teenagers अपने घर में किसी बात से नाराज़ होकर या फिर किसी और रीज़न की वजह से घर से भाग जाते हैं और कुछ दिनों बाद वो वहाँ वापस आ जाते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन है Philippines में। एज we all know कि जो बाहर की दुनिया है वो कितनी हार्श है, और इसी वजह से लॉर्डेस पुलिस से बार बार इंसिस्ट करती रही कि उनकी बेटी कभी भी बिना बताए घर से बाहर नहीं जाएगी एंड मोस्ट डेफिनेटली वो किसी मुश्किल में ही है। इतना सब समझने के बाद पुलिस ने फाइनली क्रिस्टीन की मिसिंग रिपोर्ट लिखी और उसके सीधा बाद वो लोग चले गए क्रिस्टीन के घर के पास उसे ढूँढने के लिए। In my opinion this was kind of a wrong move from Philippines police, क्योंकि उनके घर के आसपास तो Philippines के नेबर्स ने भी ढूंढा था उसे। और थोड़ा देर ढूँढने के बाद Philippines पुलिस ने उसकी मॉम से कहा कि हमें वो अभी नहीं मिल रही है, हम कल सुबह उसे ढूंढेंगे। Nobody could find Christine. Christine की मॉम को लग रहा था कि उनका सारा का सारा लक रन आउट हो चुका है, तो थक हार के और हार मान के वो लोग घर चले गए। और क्रिस्टीन की मॉम बस ये प्रे करते रहे कि काश कल सुबह मुझे मेरी बेटी मिल जाए या फिर काश कल सुबह मेरी बेटी खुद वापस घर आ जाए। बट अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला था एंड क्रिस्टीन की मॉम को बहुत ही ज़्यादा हार्ट शैटरिंग न्यूज़ मिलने वाली थी। इलेवेंथ मार्च 2019 अगली सुबह निकलते ही Philippines पुलिस पर एक आदमी का कॉल आया, जिसने उन्हें बताया कि सुबह जब वो अपने काम के लिए जा रहा था तब एक खाली पड़े लॉट से गुजरते समय उसे कुछ स्ट्रेंज नजर आया। दूर से देखने पर उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या है, इसीलिए वो थोड़ा पास से उस चीज़ को देखने गया। And what he saw was enough to give somebody nightmares for his entire life. वहाँ उस बड़े से फील्ड के बीच में एक लड़की की डेड बॉडी पड़ी थी, which was unclothed from waist down and her skull and eyes were completely exposed. थोड़ी ही देर में ये न्यूज़ वाइल्ड फायर की तरह पूरे एरिया में फैल चुकी थी और उस एरिया से हर कोई इस फील्ड में इस चीज़ को देखने आ रहा था। The most shocking thing was कि ये फील्ड क्रिस्टीन के घर से थोड़ा ही पीछे था, इसीलिए हर किसी के माइंड में एक ही क्वेश्चन घूम रहा था कि क्या ये Christine Silawan है, और अगर ये Christine Silawan है तो पुलिस को ये पिछले दिन क्यों नहीं मिली। पुलिस के वहाँ पहुँचते ही उन्होंने ये चीज़ देखी कि वहाँ पे बहुत सारे लोग जमा हैं और ये छोटी बच्ची, इसके कपड़े नहीं थे उसकी बॉडी पे, तो उसकी डिग्निटी बचाने के लिए सबसे पहले तो उन्होंने सारे के सारे लोगों को वहाँ से हटा दिया और उसके बाद उन्हें जो भी मिला न्यूज़पेपर और एक वाइट क्लॉथ मिला था उन्हें, तो उन्होंने इसकी बॉडी पर न्यूज़पेपर और वाइट क्लॉथ डाल दिया। ना जब पुलिस वहाँ पे पहुँची तो उन्हें ये चीज़ नहीं पता थी कि ये क्रिस्टीन है या कोई और बच्ची है, लेकिन उस बच्ची के कपड़ों का जो डिस्क्रिप्शन था वो लॉर्डेस क्रिस्टीन की मॉम के डिस्क्रिप्शन से बहुत ही ज़्यादा मैच हो रहा था। तो पुलिस वालों ने जल्दी से क्रिस्टीन की मॉम को बुलाया वहाँ पे ये देखने के लिए कि क्या तुम बता सकती हो ये तुम्हारी बेटी ही है या नहीं। तो क्रिस्टीन की मॉम वहाँ आई एंड इवन दो उस लड़की का चेहरा पूरी तरह से डैमेज हो चुका था, but a mother's heart knows about her child. उस डेड बॉडी को देखते ही लॉर्डेस स्टार्टेड क्राइंग। उन्होंने क्रिस्टीन को एक ब्रेसलेट गिफ्ट किया था जो क्रिस्टीन के हाथ में अभी भी था, जिससे अब ये तो क्लियर था that Christine is never coming back to her mother. Lourdes पूरी तरह से टूट चुकी थी। कुछ ही घंटों में उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल चुकी थी। एक दिन पहले तक उनकी बेटी उनके साथ थी and now her body was lying lifeless in front of her. और अब लॉर्डेस की सिर्फ एक ही डिमांड थी, अपनी बेटी को जस्टिस दिलवाना। इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई और क्रिस्टीन की बॉडी को ऑटोप्सी के लिए लेकर जाया गया, जिसके बाद पता लगा कि क्रिस्टीन की डेथ टेंथ मार्च को करीब छः बजे हुई थी। उसकी बॉडी पर 27 बार, आर्म्स पर 9 बार और नेक पर एक बार चाकू से वार किया गया था। उसके चेहरे पर और ब्रेन में एसिड डाला गया था, जिसके बाद half of her face was skinned so precisely कि उसके फेस का हाफ स्कल कंप्लीटली विजिबल था। उसके कुछ अंगों जैसे उसकी tongue, wind pipe, her right ear, parts of her neck and hair were missing. Christine को मारने से पहले उसका शोषण भी किया गया था, क्योंकि क्रिस्टीन के प्राइवेट पार्ट्स पर खून के कुछ धब्बे थे। लॉर्डेस ने क्रिस्टीन के फादर मारियो को इन्फॉर्म किया कि उनकी बेटी अब और नहीं है, और क्रिस्टीन के फादर उस टाइम पे बोहोल में थे। और ये सब सुनते ही मारियो और क्रिस्टीन के ग्रैंड पेरेंट्स भी वहाँ पहुँच चुके थे and they too were devastated. उनकी बेटी अब नहीं थी, क्रिस्टीन अब मर चुकी थी और बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल वे में मारा गया था उन्हें। पर क्रिस्टीन की फैमिली का बस एक ही सवाल था कि आखिर ये सब कुछ हमारी बेटी के साथ किसने करा और क्यों करा। But answering this question was very hard for Philippines police. जिस हिसाब से क्रिस्टीन की लाइफस्टाइल थी, जिस हिसाब से क्रिस्टीन थी, उसका कोई भी दुश्मन नहीं होना चाहिए था और इसीलिए Philippines पुलिस को कोई भी किसी कोई भी ऐसा एक आदमी नहीं मिल रहा था जिस पे वो शक कर सके। लेकिन बहुत ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन करने के बाद उन्हें एक ऐसा आदमी मिला जो कि क्रिस्टीन के घर के आसपास ही रहता था and his name was Jonas Martel Bonio. Jonas ने पास्ट में एक 62 साल के फार्मर का खून किया था और उसकी आइडेंटिटी कंसील करने के लिए जोनस ने उस फार्मर के पूरे फेस को डिस्ट्रॉय कर दिया था। दोनों केसेस में इतनी सिमिलैरिटी होने की वजह से पुलिस ने जोनस को तुरंत कस्टडी में ले लिया था, लेकिन काफ़ी टाइम इन्वेस्टिगेशन करने के बाद एंड एलेजेडली उसे टॉर्चर करने के बाद भी उसका यही कहना था कि उसने क्रिस्टीन को ना कभी देखा है और ना ही वो कभी उसके सामने आया था। और इतना सब कुछ होने के बाद जब पुलिस को जोनस के खिलाफ कोई प्रूफ नहीं मिला and he was also saying this thing कि उसने कुछ नहीं करा है, तो पुलिस को उसे रिहा करना ही पड़ा।
जोनस के अलावा पुलिस के पास कोई भी क्लू नहीं था, दे हैड नथिंग। और अब तो जोनस भी रिलीज हो गया था, तो इसी वजह से Philippines में ये केस मीडिया की हेल्प से बहुत ही ज़्यादा वाइल्ड फायर की तरह फैल गया था दोबारा से। और पुलिस की इस इनकॉम्पिटेंस को देखकर Philippines people they were raged. Philippines में जगह जगह प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गए थे। क्रिस्टीन के लिए कैंडल मार्चेस निकाले जा रहे थे। हर कोई रोड पर क्रिस्टीन के नाम के बैनर लेकर प्रोटेस्ट कर रहा था। और क्योंकि ये क्राइम इतना ग्रूसम था, इसीलिए वहाँ के ऑफिशियल्स ने भी इस केस के बारे में सर्च करने के लिए मना कर दिया था। But as we all know about the nature of internet, unfortunately Christine के इतने डिस्टर्बिंग फोटोज इंटरनेट पर सर्कुलेट हो रहे थे that it was out of control and this created just another chaos in Philippines. हर कोई क्रिस्टीन के लिए बस जस्टिस चाहता था और अब क्योंकि पूरे Philippines में आउटरेज हो रहा था और क्रिस्टीन के केस को इंटरनेशनल कवरेज भी मिल रहा था, इसीलिए the National Bureau of Investigation was involved with this. एक स्पेशल टास्क फोर्स भी बना दी गई थी and a reward of 2 million pesos was also set to the person जो भी इस केस को सॉल्व करने में Philippines पुलिस की मदद करता। अब Philippines पुलिस को समझ भी नहीं आ रहा था कि उन्हें क्या करना चाहिए और उनके ऊपर इतना सारा प्रेशर भी था, तो दे वर काइंड ऑफ क्लूलेस। पर तभी अचानक उनके सामने एक सीसीटीवी फुटेज आई जिसमें उन्होंने क्रिस्टीन को जाते हुए देखा था। पर इस फुटेज में क्रिस्टीन अकेली नहीं थी, उसके साथ कोई एक आदमी था और क्रिस्टीन उसके साथ ऐसे चल रही थी। सबसे पहले तो क्रिस्टीन उसके पीछे चल रही थी, पर क्रिस्टीन उस आदमी के साथ ऐसे चल रही थी कि वो उसे पहले से जानती थी and she was comfortable with him. पर उस फुटेज को देख के ये पता नहीं चल सकता था कि ये आदमी कौन है, कहाँ रहता है, क्योंकि उस फुटेज में उस आदमी की सिर्फ बैक दिखाई दे रही थी। अब क्योंकि वो दोनों फेमिलियर लग रहे थे, इसीलिए पुलिस ने क्रिस्टीन के घर वालों से पूछा अबाउट क्रिस्टीन्स फ्रेंड सर्कल और फिर पुलिस ने क्रिस्टीन के फ़ोन की छानबीन करी, स्पेशली उसके सोशल मीडिया की। तब क्रिस्टीन की बहन लुइसलीन ने बताया कि क्रिस्टीन के Facebook अकाउंट पर उनका कॉन्टैक्ट नंबर डला हुआ है एज अ बैकअप कॉन्टैक्ट और उसकी हेल्प से पुलिस क्रिस्टीन के Facebook अकाउंट में लॉगिन कर पाई। क्रिस्टीन का Facebook मैसेंजर चेक करने पर दो ऐसे अकाउंट के बारे में उन्हें पता चला which were suspicious for police, और उन दोनों में से पहले अकाउंट वाले का नाम था सीजे डियास और दूसरे अकाउंट था क्रिस्टीन के बॉयफ्रेंड जॉन का। और इन अकाउंट्स के बारे में पता चलते ही पुलिस का शक जॉन पे जाने लगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू एनबीआई क्रिस्टीन और जॉन का 28 फरवरी को ब्रेकअप हो गया था, just few days before Christine's disappearance. और चैट्स देख के ऐसा लग रहा था कि क्रिस्टीन ने जॉन के साथ ब्रेकअप करा था and John he was not happy about the breakup. और तो और उनकी चैट्स में कुछ कुछ मैसेजेस जॉन ने डिलीट भी करे थे, जिसकी वजह से पुलिस को लगा कि ओके ये कुछ छुपाना चाह रहे हैं यहाँ पे। पुलिस के अकॉर्डिंग उन्हें ऐसा लग रहा था कि जॉन क्रिस्टीन से नाराज था, इसीलिए बदला लेने के लिए उसने क्रिस्टीन को मारा। Even though they did not have solid concrete proof against him, फिर भी Philippines पुलिस ने जॉन को उसके घर जाके अरेस्ट करने की कोशिश करी। पर पुलिस के जॉन के घर पे पहुंचते ही जॉन की मॉम ने उन्हें यह बताया कि इलेवेंथ मार्च को पूरे दिन जॉन बस घर पे ही था। उसने अपनी मॉम के घर के कुछ काम में मदद करी और उसके बाद वो अपने दोस्तों के साथ घर के बैकयार्ड में ही पूरा दिन बस बास्केटबॉल खेलता रहा। और जब पुलिस वहाँ पहुंची थी तो जॉन ने ही दरवाज़ा खोला था। तो अकॉर्डिंग टू his mom, अगर उसने ये क्राइम करा होता तो वो इस समय पुलिस से भाग रहा होता, ना कि उनके लिए दरवाज़ा खोलता। पर फिर भी पुलिस का एंड इवन एनबीआई का यही मानना था कि जॉन ने ही क्रिस्टीन का मर्डर किया था। एंड they speculated कि उसने सीजे डियाज का अकाउंट यूज किया to lure Christine to take his revenge. John के घर को सर्च करने के बाद पुलिस को जॉन के पास से कुछ कपड़े मिले जो सीसीटीवी फुटेज से सिमिलर थे। उन्हें एक फ़ोन भी मिला जिसकी स्क्रीन क्रैक्ड थी और जॉन के शोल्डर के पीछे कुछ इंजरीज भी थी, जिसके बेसिस पर पुलिस ने जॉन को अरेस्ट कर लिया था। जॉन अब पुलिस का प्राइम सस्पेक्ट बन चुका था and even though he was a minor at that point, he still faced extreme backlash from Philippines people. और एलिजेडली जब जॉन पुलिस की कस्टडी में था तो उसे बहुत ज़्यादा मारा गया था। ही वाज इवन इलेक्ट्रिक्यूटेड ताकि वो अपना क्राइम कन्फेस कर दे। पर जॉन ने कहा कि नहीं, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं करा। At this point Rodrigo Duterte, जो उस टाइम पर Philippines के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने पुलिस को एक वार्निंग दे दी कि अगर उन्होंने एक महीने के अंदर इस केस को सॉल्व नहीं करा तो वो हर एक पुलिस वाले को जॉब से निकाल देंगे। एंड श्योर इनफ, कुछ ही दिनों में जॉन ने ये कन्फेस कर दिया था कि क्रिस्टीन का मर्डर उसने ही किया है। बट क्योंकि जॉन माइनर था और उस टाइम पर कोई भी लॉयर उसके साथ नहीं था, इसीलिए उस कन्फेशन को लेजिट नहीं माना गया। But still on March nineteenth police ने ये केस को क्लोज कर दिया। अकॉर्डिंग टू देम उन्हें उनका सस्पेक्ट मिल चुका था और उन्हें ये केस सॉल्व कर दिया था। But according to mayor Paz Razadas, forensic experts and even Lourdes Christine की मॉम, ये क्राइम किसी एक इंसान ने नहीं किया था। उनके अकॉर्डिंग ये क्राइम इतना ब्रूटल था कि एक छोटा बच्चा ये कर ही नहीं सकता था अकेले। There must be someone else involved in this. Even Philippines के जो लोग थे उन्हें भी ये शक था कि ये क्राइम एक अकेला आदमी नहीं कर सकता है और स्पेशली एक बच्चा तो नहीं कर सकता है। पर क्योंकि पुलिस वालों के सर पे इतना ज़्यादा प्रेशर था उस टाइम पे, सबसे पहले तो उनकी जॉब के लिए और फिर मीडिया से भी, तो इसीलिए लोगों को ये लगता था कि ये सारा का सारा कन्फेशन जॉन से ज़बरदस्ती कराया गया था पुलिस वालों के द्वारा। नाउ क्योंकि जॉन के अगेंस्ट कोई भी सॉलिड प्रूफ नहीं था और उसके कन्फेशन को भी लेजिट नहीं माना जा रहा था उस समय, तो कुछ टाइम के बाद जॉन को पुलिस ने रिहा कर दिया और एक और बार फिर पूरी की पूरी इन्वेस्टिगेशन पॉइंट जीरो पे आ गई थी दोबारा से। और जॉन के बाहर आने के बाद क्रिस्टीन की फैमिली ने, उसकी मदर ने ये बोल दिया था कि मैं अपनी बेटी की बॉडी को तब तक बरी नहीं करूंगी जब तक उसके कल्प्रिट को नहीं पकड़ा जाएगा। And as you might have guessed कि this created more pressure on policeman. पर क्रिस्टीन की मॉम के लॉयर्स के काफ़ी इंसिस्ट करने के बाद ना चाहते हुए भी उन्होंने ट्वेंटी फोर्थ मार्च को just two days after her birthday Christine was finally laid to rest. Christine का केस सॉल्व नहीं हुआ था। क्रिस्टीन की मॉम बार बार पुलिस स्टेशन के चक्कर काटती रहती थी, लॉयर के चक्कर काटती रहती थी, मेरी बेटी को कुछ तो इंसाफ मिले। पर पुलिस के पास कुछ था ही नहीं इस केस को सॉल्व करने के लिए and they had no clue. पर सडनली ऑन नाइन्थ अप्रैल उन्हें एक अजीब सा कॉल आया और इस कॉल के कन्फेशन की वजह से ये केस पूरी तरह से चेंज हो गया था। और ये कन्फेशन था रेनाटो पायुपान लेनेस का। रेनाटो पायुपान लेनेस 43 साल का था with a history of crime and he was the same guy जिसके बारे में लॉर्डेस ने न्यूज़ में सुना था पहले। रेनाटो पहले से ही पुलिस की निगरानी में था for alleged possession of weapons and drugs. उसे नाइन्थ अप्रैल को पुलिस ने डिटेन किया था 45 कैलिबर गन रखने के सस्पेशन में। बट इलेवेंथ अप्रैल को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के टाइम पर रेनाटो ने यह कन्फेस किया कि उसने ही क्रिस्टीन का मर्डर किया है। ये कन्फेशन इतना सडन और आउट ऑफ द ब्लू था कि हर कोई ये सुनते ही शॉक हो गया था। हर किसी के माइंड में हजारों सवाल थे और पुलिस के पूछने पर रेनाटो ने बताया कि वो क्रिस्टीन से Facebook पर ही मिला था और Facebook पे रेनाटो का नाम था सीजे डियास। रेनाटो ने बताया कि वो उस अकाउंट का यूज़ करके टीनेज गर्ल से बात करता था और वो खुद को एक 16 साल का लड़का बताते हुए लड़कियों को अपने पास लोअर करता था। अकॉर्डिंग टू पुलिस, रेनाटो के फेक अकाउंट सीजे डियास पे क्रिस्टीन ने ही उसे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी थी because he had a very cute guy profile picture on there, और जिसके बाद वो लोग रोज चैट करते थे और ये चैटिंग चली कम से कम पाँच से छः महीने तक। और इन छः महीनों तक कई बार सीजे ने क्रिस्टीन को ये बोला था कि हम दोनों मिलते हैं, हमें मिलना चाहिए, we should take this thing further. Actually that's what I thought would have happened, but I said it wrong. Christine was the one who was asking Renato, asking CJ to meet her, पर हमेशा कुछ ना कुछ बहाना बना के रेनाटो या फिर सीजे क्रिस्टीन को टाल देता था। पर फिर इतने बार टालने के बाद और इतने बार क्रिस्टीन को मना करने के बाद एक दिन रेनाटो ने ये सोचा कि okay, I should finally meet her. और फिर उन दोनों ने ये डिसाइड करा कि इलेवेंथ मार्च को वो दोनों चर्च के बाहर मिलेंगे। पर जब क्रिस्टीन ने रेनाटो को पहली बार देखा तो उसे समझ आ गया था that she had been catfished and fooled, because obviously Renato एक 16 साल का लड़का नहीं था बल्कि एक मिडिल एज्ड मैन था। क्रिस्टीन वाज नाउ अनकंफर्टेबल और उसने वहां से जाने के लिए बोला, बट रेनाटो एश्योर्ड हर और उसने क्रिस्टीन से पूछा कि क्या वो उसे घर तक छोड़ सकता है। रेनाटो उसे इंसिस्ट करता रहा और रेनाटो के इतने इंसिस्ट करने पे क्रिस्टीन फाइनली एग्रीड और वो दोनों वहां से चले गए। तभी रास्ते में रेनाटो ने क्रिस्टीन से बोला to have intercourse with him, जिसे सुनकर क्रिस्टीन ने तुरंत उसे रिजेक्ट कर दिया था। And according to Renato, Christine ने जॉन को कांटेक्ट करने का ट्राई करा था उस समय, और यही रिजेक्शन और जेलेसी की वजह से रेनाटो ने क्रिस्टीन को सीजर से कई बार मारा और वो उसे ड्रैग करते हुए एक एम्प्टी फील्ड में ले गया था जहां उसने क्रिस्टीन का पूरा फेस काट दिया था ताकि क्रिस्टीन को कोई पहचान ना सके और रेनाटो पकड़ा ना जाए। क्रिस्टीन को मारने के बाद उसने क्रिस्टीन की फेस की स्किन और उसके कुछ अंगों को एक बैग में डाला और उसे कहीं और डिस्पोज करने चले गया वो, ताकि पुलिस कंफ्यूज हो जाए। उसने एडमिट किया कि उसने ही ये सब कुछ अकेले किया था And he was high on drugs at that time as well. He later confessed कि उसने ये सब कुछ Facebook, यूट्यूब और मोमो चैलेंज से सीखा था, जो कि उस समय बहुत ही ज़्यादा फेमस था वहाँ। रेनाटो ने ये सब कुछ खुद कन्फेस करा था, पर उसका कन्फेशन इतनी अजीब सी जगह पे और इतने अचानक से आया था कि किसी को भी उसकी बात पे थोड़ा बहुत विश्वास नहीं हो रहा था। तो जब उससे रीज़न पूछा गया कि ओके अगर तुमने ही उसे मारा था तो तुमने पहले कन्फेस क्यों नहीं करा, अब क्यों कन्फेस कर रहे हो, तो इसके चलते हुए रेनाटो ने कहा कि this was the only way to make his mind sane. और उसने ये भी कहा कि क्योंकि उसकी सज़ा, उसके काम की सज़ा एक छोटे बच्चे को मिल रही थी, एक सोलह साल के लड़के को मिल रही थी, तो उससे ये चीज़ पसंद नहीं आई। और इन सब चीज़ों के बाद Renato even apologise to Christine family, पर उससे क्या ही फ़ायदा होता। But still there was something off. CCTV footage में जो लड़का दिख रहा था, रेनाटो ने कहा कि वो वही था, लेकिन जो कपड़े थे उस लड़के के, जब साइड बाय साइड कंपैरिजन करा गया तो रेनाटो की हाइट उतनी नहीं थी जितनी उस लड़के की हाइट थी। उनका बिल्ड भी डिफरेंट था एंड हेयर डेंसिटी भी डिफरेंट थी उस लड़के की रेनाटो से। ऑल्सो रेनाटो ने कहा था कि उसने कैंची की मदद से क्रिस्टीन का मुंह काटा था, उसकी स्किन काटी थी, लेकिन फॉरेंसिक के हिसाब से अगर हम चलें तो क्रिस्टीन के मुंह पे पहले तेजाब डाला गया था, जिसकी वजह से क्रिस्टीन की स्किन मेल्ट हुई थी और सिर्फ मुंह की नहीं बल्कि आसपास वाले एरिया की भी। And also it was concluded कि क्रिस्टीन को ऐसे करा गया था, लेकिन रेनाटो ने इस बारे में कभी बात ही नहीं करी, उसने इस चीज़ का मेंशन भी नहीं करा। सिलवान फैमिली, पुलिस वालों के और जो Philippines के लोग हैं उनके दिमाग में अभी भी काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं इस केस को लेके। और रेनाटो के कन्फेशन में भी बहुत सारे प्लॉट होल हैं। अगर उसने क्रिस्टीन को सीजर से मारा, ठीक है, सीजर से स्टैब करा, तो वो चिल्लाई होगी, और उस समय शाम के छः बज रहे थे, तो किसी ने कैसे सुना नहीं और कैसे देखा नहीं इस चीज़ को। जब पुलिस पहले दिन क्रिस्टीन को सर्च करने आई थी और जब क्रिस्टीन के नेबरहुड वाले भी क्रिस्टीन की बॉडी को सर्च कर रहे थे, तो क्रिस्टीन की बॉडी अगले दिन उसके घर के बहुत ज़्यादा पास मिली थी। Then how did they not find her a day before? लेकिन Philippines की एक बात है कि वहाँ किसी भी क्राइम के लिए, किसी भी हेनस क्राइम के लिए भी वहाँ उन्हें डेथ पेनल्टी नहीं मिलती है। लेकिन जो Philippines के लोग थे उस समय, वो लोग रेनाटो से इतना ज़्यादा गुस्सा थे that they wanted him dead. इसीलिए वहाँ पे ऑलमोस्ट ये लॉ चेंज होने वाला था। पर ट्वेंटी फोर्थ मई ट्वेंटी नाइनटीन को बहुत ही ज़्यादा अजीब सी चीज़ हुई। Renato he was found dead in his cell. Renato ने एक टाई की हेल्प से आत्महत्या कर ली थी, जिसके बाद पुलिस वालों ने Christine Silawan का केस हमेशा के लिए बंद कर दिया। इस केस को काफ़ी मिसहैंडल करा गया था, वो तो क्लियर है ही। और इस केस के बारे में आज भी ऐसे कई सारे पॉइंट्स हैं जिससे क्वेश्चंस खड़े उठते हैं, कंफ्यूजन खड़ा हो जाता है। और कई सारे लोगों को ऐसा भी लगता है कि क्रिस्टीन का जो असली कातिल था वो कभी पकड़ा ही नहीं गया था, वो आज भी खुली दुनिया में घूम रहा है। पर फॉर now Christine Silawan का केस यहीं पे समाप्त होता है। Before you go guys, I would just like to request you all कि अगर आप लोगों को ट्रू क्राइम डॉक्यूमेंट्रीज देखना पसंद है then please subscribe to me because I'm aiming for 10 million subscribers. I will keep on working hard and you just keep on consuming this content if you like it. And also everyone, if you would like to listen to these cases in an audio form, then go to my Spotify, search SRPay and आपको ये सारे के सारे केसेस वहाँ ऑडियो फॉर्म में मिल जाएंगे। अगर तुम्हें रात को फ़ोन की स्क्रीन बंद करके कोई केस सुनना है तो तब के लिए बोल रहा हूँ मैं। But yeah, with that, I hope that you guys are happy. I hope that you guys are healthy. Please keep your loved ones very close to you guys and I will see you next week. Bye bye.